दिखिए दिल्ली वालों के लिए एक खुश खबरी है कि यमना कस्तर धीरे धीरे नीचे जा रहा है हम ये घंटे पहले 207.53 पर आ गया है कल तक तक तकरीबन 0.01 मीटर प्रती घंटे के असाफ से घट रहा था अब वो काफी बढ़ गया है रेट अर्मोस 0.1 मीटर हर 2-3 घंटे में यमना कस्तर गिर रहा है जैसे जैसे यमना कस्तर नीचे जाएगा वैसे ही जो नाले दिल्ली भर से यमना जी में जा रहे हैं उनका पानी भी ड्रेन आउट होना शुरू करेगा बिसिकली जो अलगलग कॉलनीज में फ्लडिंग है काफी जगा फ्लडिंग इस वज़े से नहीं है कि यमना का पानी वहां पे है पर जो नालों का पानी यमना में जाना है उनका वाटर लेवल नीचे और यमना का वाटर लेवल उपर हो गया है तो इसलिए एक बार यमना का सद नीचे जाता है तो मुझे उमीद है कि अगले 12 घंटे में कुछ तो रिलीफ दिल्ली वालों को मिलना चाहिए अरोप पर प्रत्यारोप वाली बात अब कहा गया कि वहां से एक लाख पानी छोड़ने की बात है लेकिन हर्याना सरकार करिए कि इतना तो पानी वाद छोड़ा ही नहीं जा सकता है क्योंकि वह एक रेगुलेटर है इतना पानी नहीं छोड़ा जा सकता है तो क्या प्रतिक्रिया इस पूरे मामले पर देखिए ये बहुत बड़ा सवाल है कि दिल्ली में जब बार आ रही थी जब इतनी विकट परिस्थिती थी तो सारा पानी से दिल्ली के लिए क्यों छोड़ा जा रहा था आप हतनी कुंड बराज के तीन दिन के सारे वाटर लॉग निकाल के देखिए तो ये नजर आता है कि जो पानी यूपी जाता है जो पानी हर्याना जाता है जिन कनाल्स में मैं उनमें एक बूंद पानी मी aurait जोड़ा गया ऑफनी दिल्ली की तरफ चोड़ खखाया तो यह सवाल बनता ही है कि दिल्ली वालों से यही क्या दुश्मनी क्यों कुछ पानी संगे-र्भी कम लेकिन अगर वहां पर पानी छोड़ा जाता तो खेतों में पानी जाता यहां पे इतनी घनियाबादी है, तो बहुत यहां पे बहुत बड़ी मात्रा में लोगों को जान माल का खतरा हो गया, बीस-पच्छिस हजार लोग, पच्छिस हजार लोग इवाक्यूएट हुए, बीस-पच्छिस हजार लोग आज रिलीफ कैम्प्स में रह रहे हैं, तो ये तो एक बहुत बड़ा सवाल है, जिसका जवाब देना पड़ेगा हर्याना को, कि क्यों सारा पानी दिल्ली छोड़ा जा रहा था, क्यों यूपी और हर्याना में नहीं छोड़ा जा रहा था, और क्या अगर वहाँ पे पानी छोड़ा जाता, तो क्या दिल्ली में जो पान है है क्या उसको अवाइड किया जा सकता था इस पे तो जरूर जाच होनी चाहिए कि ऐसा क्यों हुआ है देखी जो यमना है नदी है वो यह नहीं जानती है कि कहां पर हर्याना की हुई कहां पर दिल्ली की हुई कहां पर यूपी की हुई हर्याना से ही दिल्ली में पानी आएगा वैसे भी ये तो सब को ही पता है कि जो बाण आई है वो हर्याना से आने वाले यमना नदी के पानी के वज़े से आई है क्योंकि दिल्ली में तो चार दिन से एक बूंद भी पानी नहीं पड़ा है तो जो पानी आज दिल्ली के सरकों सडकों में कॉलनीज में भरा हुआ है वो सिर्फ और सिर्फ हर्याना से आया हुआ पानी है और अगर ऐसा हुआ है कि दिल्ली को सारा पानी छोड़ा गया हर्याना में नहीं छोड़ा गया यूपी में नहीं छोड़ा गया तो ये तो बहुत गंभीर मुद्दा है इसका मतलब है कि जो दिल्ली में बाड आई है उस बाड को रोका जा सकता था लेकि हम तो सहमत है मिलके काम करना चाहिए हमने बिलकुल भी हम तो बिलकुल भी चाहे अर्मी हो सबके साथ हम लोग काम करने को तयार भी नहीं है सीम साथ ने खुद कल शाम को जब आईटी ओ की गेट्स खुले आर्मी के इंजिनियर्स की वज़े से खुले उनका धन्यवाद किया लेकिन आज ये बहुत बढ़ा सवाल है कि परसों रात को सौरब भारदवाज जी ने मैंने अफसरों को बोला कि एंडी आर्यफ को रात को ही आईटी ओ की रेगुलेटर पर बुलाया जाए हमें ये जवाब मिला कि एंडी आर्यफ की जरूरत नहीं है उसके बाद हमने बोला कि आर्मी को कॉंटाट किया जाए आर्मी में एक इंजिनियर्इंग विंग होगा लेकिन फिर भी कुछ नहीं हुआ रात भर निकल गई फिर कल सुबह एलजी साहब की कहने पे अंडी आर्यफ और आर्मी बुलाई गई अगर बारा घंटे पहले अंडी आर्यफ बुला ली होती तो इसा बेद बहाब क्यों? जब आपको मंत्रियों ने आदेश दिया कि आप अडेश दिया कि आप अर्मी को संपर्क करिए तो क्यों नहीं किया गया? यमना पर टूटे बांग को सील करने और गेट खुलने में उनके अथक प्यासों के लिए हमारे जो ऑफिसर्स हैं जवानों और भारतिय सेनके अधिकारियों को आभार उन्होंने दिया नहीं बिल्कुल हम भी देते हैं आभार परसों रात को रात भर इरिगेशन फ्रट डिपार्टमेंट, MCD, PWD के अफसर वहां का लोकल लेबर रात भर काम करते रहे मतब कमर तक पानी उनकी कंदों तक पानी था लेकिन वो वहां पे एक बंड बनाते रहे कि दिल्ली में और पानी ना खुसे तो बिल्कुल हम धन्यवाद करेंगे कल सुबह से इंडियन आर्मी के भी इंजिनियर्स हैं हम उनका भी धन्यवाद करेंगे हम तो बस ये सवाल उठा रहे हैं कि अगर 12 घंटे पहले NDRF और इंडियन आर्मी आ जाती तो ITO में पानी नहीं भरता सुप्रीम कोर्ट तक पानी नहीं पहुँचता और अगर अफसर मंत्रियों क इस आपातकाल में भी नहीं सुनेंगे तो दिल्ली कैसे चलेगी